असलामेकूम स्टूदेंट्स आज हम जो हैं लोईस पास्टर के पेराग्राफ नमबर 14, 15, 16, 17 और 18 का कुछ हिसा करेंगे इससे पहले वाले जो पेराग्राफ हैं उनके सेनोनेम्स और इंपोर्टन लाइन्स मैं अपने पहले लेक्चर्स में कवर कर चुकी हूँ दे वान, दे टू, दे त्री, दे फोर लोईस पास्टर के जो लेक्चर्स हैं तो अब हम पेराग्राफ नमबर 14 से शुरू करते हैं यह पेराग्राफ से श, दे लिक रॹले से के लिहाँ से बहुत जाए इंपोर्टन नहीं हैं कुंके इसमे इतनी इंपोर्टन लाइन्स नहीं हैं इसमें सिर्फ उसमें करये कि आपने कॉन्सेब को अच्झी तरह से अदरस्टन करना हैं क्योंकि इस concept से related two questions जो हैं आपकी exercise में हैं हम लोग शुरू करते हैं Silkworm disease आज का हमारा topic है Lewis pastor जो है Lewis pastor उनकी Silkworm disease के उपर उनके काम के उपर यह जो है paragraphs है paragraph number 14 paragraph number 14 यह है कि Lewis pastor में को जिस चीज से the man in the street इसमें में साथ साथ synonyms जो थोड़े बहुत important मुझे लगते हैं या जो ज्यादा important लगते हैं वो मैंने साथ साथ लिख दी हैं और वो lines में आपको समझाती जाओंगी वो प्रेटे difficult lines नहीं है उनको आपी जिली कर सकते हैं शुरू यहां से होता है यह paragraph number 14 के वह discovery या वह बात जिसकी वैसे pastor को the man in the street यानि हर आम शक्स जो है वो जानने लगा सब आम लोगों में पास्तर मक्बूल हो गये वो उनका काम था Silkworm disease के उपर Silkworm का मतलब है रेशम के कीडे South of France South of France प्रांस का जो पूरा सद्रन एरिया था उस सारे में वो सारा का सारा गरीब किसानों पर मुझतमिल था पैजन्ट्री ये वर्ड है पैजन्ट्री पर मुझतमिल था फार्मर्स पर मुझतमिल था और ये लोग गरीब थे एग्री कल्चर के साथ साथ अपनी लाइवली हुट कमाने के लिए रोजी कमाने के लिए ये साथ में रेशम के कीडे Silkworms पाला करते थे और Silkworm वहां की बड परिश थ्राइब करना ग्रोगर्स करना कंसिस्टेंटली कॉंटिनीउसली मुस्तिकिल तौर पर 15-16 साल तक तो इस इंडस्ट्री में बहुत जादा तरक्य की और इससे किसानों को फाइनचली बहुत फाइदा हुआ लेकिन फाइनचली बहुत फाइदा हुआ जो वहां की क किसान थे वह बहुत ज्यादा अपने रेशम के कीड़ों को पालने की संद्ध की बहुत इंपॉर्टन्स थी इसकी वज़ए यह थी कि उनकी जो रोजी थी उसका एक बड़ा हिसा गरीब किसानों की रोजी का बड़ा हिसा सिल्फ वर्म से आता था सिल्फ वर्म इंडस्ट् मैने के सिएसाइड है रिजर्व करना स्पैसिफाइब करना मखसूस करना वन्हें अफने घर का बेस्ट रूम इस इन रेशम के की कीड़ों के लिए स्पैसिफाइब कर रहा था फॉर्ड़रिंग और वो करते थे यानि उनको पालते थे और our home करते थे वन इसम पैस्सिया के कि उनके कमरे में यानी रेश्यम के कीड़ों के कमरे में ज्यादा सर्दी तो नहीं हो गई और उनका temperature मुनास्प करने की लिए वो बार-बार अपनी राथ को उठकर इन रेश्यम के कीड़ों की देखभाल किया करती थी और वो जब आपस में मिलते थे तो यानि सदरन फ्रांस के जो पेजन्ट्री थी किसान थे वो एक दूसरे से मिलते थे तो ये नहीं पूछते थे सलाहम दुआ ऐसे नहीं करते थे के how do you do आप कैसे हैं वो ये पूछते थे how are your silk worms doing आपके रेशम के कीड़े कैसे हैं उसके बाद ये इंडस्ट्री 15-16 साल तक तो बड़ी फ्लारिश की बहुत रखी हुई इसमें लेकिन 1849 में 1849 एक ऐसा साल था जिसमें इस रेशम के कीड़ों को एक मिस्टीरियस virus, mysterious epidemic, इनमें एक mysterious mean पुरिस्रार, strange, epidemic, epidemic means outbreak, scourge, scourge, epidemic about फेल गई एक पुरिस्रार फेल गई और ये रेशम के कीड़ों की सेंपफा स्ब्राइं ऋने लगी, इससे किसानों को माली दौर बहुत नुकसान होने रगा क्योंकि वो पैसों के लिहाज से अपनी रोजी के कि यह वो यह सोचा गया कि शायद एक जाड़ एक फॉर्ट खराब हैं इसलिए उन्होंने अपने अंडे सारे अपने पर्वानों के अड़े पर्वाने एपने चोटे चोटे कीडे उरते बहीं को कभी वर्म्स भी का जाता है और कहीं कहीं आपको मौत कवर्ड भी मिलेगा मौथ मीन परवाना, इंसेक्ट ही होता है यह भी, जैसे शमा के परवाने से एकट्टे हो जाते हैं, यह भी उस साइज में थोड़े से छोटे कीड़े होते हैं, जो उड़ते भी हैं, इसे इनके लिए दो वर्ड राइटर ने यूज किये हैं, मौथ का और दूसरा इंसेक्ट और तीसरा वर्म का वर्ड भी यूज किया है, इसलिए कोई भी वर्ड यूज करें, आपको पता होना चाहिए कि यह रेश्यम के कीड़ों से ही रेलेटर बात है, जो उन्होंने किसानों ने सोचा कि शाइद एग्स में कोई प्रॉब्लम है, इसलिए उन्होंने इंपोर्ट बेमारी नहीं थी, उन्होंने कोई epidemic नहीं थी, लेकिन उन परवानों से, जो उन्होंने इंपोर्टेट एग्स मंगवाए, उन में से जो परवाने निकाले उन परवानों के अनों से, जो अगली नसल पैदा हुई, उनमें दुबारा से वो epidemic र यूपियर हो गई, और वो ए्प्रांस निकल कर दूसरे मुलकों में भी ध्यागई और यहां तक के ic ai आ एक एसा मुल्क रह गया जिसमें यह बिमारी नहीं थी सिल्कवरम इंड्स्ट्री वाला वाइद मुल्क जिसमें यह बिमारी नहीं थी वन्ना हर मुलक के परवाणओं को वहर मुल्के रेशम के कीड़ों को एक खास किसम की अपिडामिक लगे थी 1846 यहां तक के 1865 में 15-16 साल की तबाही के बाद फ्रांस की गवर्मेंट ने पास्टर से रिक्वेस्ट की कि वो इस बिमारी को इन्वेस्टिगेट करें इन्वेस्टिगेट, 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 इन्वे विम्यादान हैं, chemistry के expert हैं, वो कोई naturalist नहीं है, कोई zoology या बाटनी से related, हावानाद या नबताद से related उनका काम नहीं है, ना ही वो उसमें माहर हैं, और उन्होंने ये मजीद कहा कि आज तक उन्होंने किसी रेशम के कीड़े को touch भी नहीं किया, छुआ तक नहीं है, तो वो क आएं, सिर्फ उनसे इतना ही काम लिया जाएगा, पास्टर ने government की request पर, इसलिए हाँ की, क्यूंकि पास्टर जो थे, उन्हें बहुत हमदर्दी थी, उन डिवैस्टेटेटेड रीजन्स के, डिवैस्टेटेड रीजन्स के, पैजन्स से, किसानों से, डिवैस्टेटेड इसलिए जो इसलिए जहां पर दबाह हो रही थी, उन इलाकों के किसानों से खुद भी पास्टर को बहुत सिंपती थी, बहुत हमदर्दी थी, पिटी थी, बहुत पिटी फील करते थे, उन फैमिली के लिए, इसलिए उन्होंने नहामी भर ली, और वो सिल्क वर्म डिस्ट कैχा, इलिस नाम के एक तैसील की तरफ के जाकर वहाँ पर उन्होंने इसल्क के उपर काम शूरू किया, उनकी ब्यमारी को इंवेस्टिगेट करना शुरू किया, पास्तर जो थे उन से पहले भी कई लोग इस बैमारी को इंवेस्टिगेट करने की कोशिश कर चुके थे उन्होंने यह देखा था कि यह जो बैमारी है इसमें जो रेशम के कीड़े हैं उनके उपर एक माइक्रोस्कोपिक ग्रेंज जो हैं वो बनना शुरू हो जाते हैं माइक्रोस्कोपिक ग्रेंज यह हम पैराग्राफ नंबर 16 की तरफ मूव कर रहे हैं पास्तर से पहले जो अर्ली उब्जरवर्स से उन्होंने यह देख लिया था और यह बात पता चल चुकी थी कि इन परव पास्तर ने इसको शुरू किया और पास्तर ने किसानों को बहुत सारी ऐसी प्रेवेंटिव यह फास्ती एकदामार बताए जिससे इस प्रिमारी से वह बच सकते थे उन्होंने पहली बात बताई पास्तर ने वह बताया कि हर परवाने के हर रेशम के कीड़े के अंडों को अंडों को इकठा नहीं रखना बरके हर परवाने से हसिल करने वाले अंडे को आपने अलग अलग करना है और पर पास्तर ने कहा कि सिर्फ उन्हीं परवानों के इंडों को आप इस्तमाल करें अगली जनरेशन निकालने के लिए जिनके पेरेंट्स हैल्दी हों जिन परवानों के जो परवाने बिमार हों उनके अंडों को आप इस्तमाल ना करें उनको तल्फ कर दें लेकिन हर परवाने के अंडे को अलग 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 एकठा करने के लिए उनको microscope की जरूरती हुर्दबीन की जरूरती पास्टर ने बहुत जल्दी realize कर लिया पी यहां पे पास्टर के लिए मैंने लिखा है पास्टर realized that this instrument would be a strange and terrifying thing for the peasants peasants mean farmers, किसान लेखें कितना खुबसूरत word है ना farmer आप शुरू से बढ़ते हैं लेकिन उसके लिए और बहुत बुक्सूरत word है peasant, किसान तो पास्टर ने यह realize कर लिया कि यह instrument जो है यह किसानों के लिए बहुत ज्यादा terrifying है इसे बहुत ज्यादा डर रही हैं , बहुत ज्यादा खौफ जदा है और इसके इसंमाल में बहुत हिच्कचा रहे ैं तो पास्टर ने उनके डर को और खौफका और हिच्कचाहट को दूर करने के लिए कहा इस आले को इस माइक्रोस्कोप को इससमाल करना बहुत आसान है पास्टर ने कहा कि मेरी आठ साल की बेटी है और वो इस इस इंस्ट्रूमेंट को इससमाल करने में बहुत एठ होम है एठ होम का मतलब एक्सपर्ट होना मेरी आठ साल की बेटी इसको बड़ा एक्सपर्टली यूज करती है बड़े महराना तरीके से यूज करती है तो जब मैं एक छोटी सी बच्ची कर सकती है तो आप भी आसानी से यूज कर सकते हैं यानि पास्टर ने बताया कि अगर आप परवाने की अंडे को अलग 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 रखेंगे और सिर्फ उन परवानों के इंडों को इस्तेमाल करेंगे जो हैल्दी पेरिंट्स ते हासिल हुए हैं तो आपको यह बिमारी आपके परवानों में नहीं पहलेगी और इस चीज़ के लिए आप फुर्टविंग का इस्तेमाल करें लेकिन इसके इलावा तीन चीज़ें जो थी और डीप पास्टर ने जो हैं वो प्रेस्क्राइब की किसानों को के नमबर वन आप अवाइड करें अंक्लैनलीनेस को अंक्लैनलीनेस गंदगी को अवाइड करें जहां ये कीडे हों वहाँ चीज़ों को साफ रखें हाइजेनिक चीज़ों हाइजेनिक कर्णिशन्स में इन परवानों को रखें क्यूंकि गंदगी से ये परवाने जो हैं वो लायबल टू डिजीज हो जाते हैं यानि उन पे बिमारी के हमले का खच्छा बढ़ जाता है दूसरी चीज उसने कही पहली कही अवोईट अकलेन इन्स दूसरी कही अवोईट ओवर्क्रावडिग के एक जगा पर बहुत ज्यादा पर परवाने यी कट्ठे मत करें बहुत ज्यादा रिशम के कीड़े एक जगा पर ना रखें जितनी जगा हो उतने ही मुनासिब तदाद में रेशम के कीड़े उस जगा पर रखे ओवर क्रावडिंग को अवाइड करें और टीसी चीज जो उन्होंने अवाइड करने को की वह है ओवर हीटिंग तो उन परवानों को फेसिलिटेट करने के लिए बास उकात वहाँ के लोग ज्यादा गर्मी कर देते थे उस कमरे में जहां पर रेशम के कीड़े होते थे यह परवाने जो हैं या यह रेशम के लिए लाइबल टू डिजीज हो जाते हैं लाइबल का मतलब लाइकली यह बड़ा खुबसूरत वर्ड है कि हम जैसे यहां आजकल करोना पहला हुआ हुआ है तो हम कहते हैं कि बच्चे जो हैं बच्चों को करोना होने का इमकान नहीं है यहां बच्चों को करोना होने के चांसर नहीं हैं तो लाइबल बड़ा खुबसूरत वर्ड है इसको आप अपनी लाइफ का हिसा बनाएं इसी तरह वो कहते हैं उन्होंने का इस यह इस तरह से पास्टर ने बहुत अच्छा हुआ कि जबरदस्ती पास्टर को जो हैं वो चीजह यह परवाने को एक राशम के कीड़े तो से यहां तो था फैल्ल रहा था यहिले टीजी जो थी यह इंटेजिंजियोस थी एक दूसर चाहिने को को था आप इसके बाद उन्होंने तमाम जानदारों के स्टडी कर शूरू कर डिया और एस सब से बड़ी बात यह है क इंसानों की बिमारियों को भी पास्तर ने स्टड़ी किया और उनके लिए वैक्सिनेशन का तरीका अब चलते हैं अपने 18 पेराग्राफ की तरफ 18 पेराग्राफ की चुरू की चंद लाइन्स जो हैं वह से रिलेटेड हैं वह भी मैं आप से डिसकुस करना चाहूंगी यह था दिस वह इन 1865 के लुइस पास्तर ने इसको इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया इस बैमारी को और वह इतना उन्होंने ओवर्वर्क किया कि 1868 में 1868 में उन्हें एक पैरलेटिकल स्ट्रोक हुआ फालिस्ट का हमला वर्म के जिसम के उपर और इस फालिस्ट के हमले को जो है वह एट्रिबूट किया जाता है एट्रिबूट का मतलब एसक्राइब किया जाता है किसी से मनसूब किया जाता है उनके ओवर्वर्क सिल्फ वर्म के उपर उनका जो ओवर्वर्क था उनका बहु इसके दो मिनिंग्स हो सकते हैं या मुझजाना तौर पर उनके जहन पर दमाग पर असर नहीं हुआ और वो दमाग से अपना जो काम करते थे वो जो है वो इस उन्होंने इस स्ट्रोक के बाद भी कॉंटिन्यू किया आज के लिए इतना ही काफी है नेक्स लेक्चर में मैं आपको सिल्फ वर्म से रिलेटेड क्वेस्टन आंसर्स करवाओंगी